बच्चों, स्वागत है आप सभी का S.D.A.V आदर्श विद्यालय के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, class 6 का हम लोग इंग्लिश कर रहे थे और यूनिट 2 में हम लोगों ने सी सी टू तक सारी चीज़ों को कवर कर लिया था। इस वीडियो में हम लोग सी सी टू के आगे बढ़ेंगे और देखेंगे क्या लिखा हुआ है। That night, when the king was asleep, a glorious figure draped in the shining green foliage appeared to him and spoke in a voice that was like the rustle of autumn leaves. उस रात जब राजा नींद में था, हरी चमकीली पत्तियों में लिपटी एक शानदार तस्वीर उसके सामने प्रकट हुई और शरदकालीन पत्तियों की खड़खड़ाहट सी आवाज में बोली, I am the goddess of the deodar tree, great king. Your men have told me that you intend to cut me down. I have came to beg you to change your mind. हे महान राजा, मैं देवदार वृक्ष की देवी हूँ। आपके आदमियों ने मुझे बताया कि आप मुझे कटवाना चाहते हो। मैं आपसे विनती करती हूँ या भीख मांगती हूँ कि आप अपना विचार बदल लीजिए। No, my mind is made up, answered the king in his dream. नहीं, मेरा मन बन चुका है, राजा ने अपने सपने में ही उत्तर दिया। Yours is the only tree in all my park strong enough to support by itself a palace, and therefore I must have it. राजा ने कहा कि तुम्हारा ही एक ऐसा वृक्ष है जो मेरे समस्त उद्यानों में ऐसा है जो इतना मजबूत हो कि वो एक महल को अकेले ही सहारा दे सके, और इसीलिए मुझे यह अवश्य चाहिए। But consider, O king, for hundreds of years I have been worshipped by the people of all the villages in your kingdom, and nothing but good has gone out from me to them. The birds nest in me. I send a most lovely shade upon the grass. Many men rest against my trunk, and wild creatures rub themselves against me. The earth blesses me and sends up new plants and herbs under my protective arm. I bind the earth with my strong roots. Children play at my feet, and women returning from the fields seek refuge in my coolness. ओ राजा, जरा सोचिए, सैकड़ों सालों से आपके साम्राज्य के सभी गांव के लोगों ने मेरी पूजा की है और मुझसे बदले में और कुछ नहीं, केवल अच्छा ही पाया है। पक्षी मुझ में अपने घोंसले बनाते हैं और घास पर एक सामान सुखमय छाया मैं देती हूँ। आदमी मेरे तने से लगकर आराम करते हैं और जंगली जानवर भी।
धरती मुझे आशीर्वाद देती है और नए पौधे और जड़ी बूटियों को मेरे सुरक्षा के अंतर्गत मुझमें भेजती है। मैं धरती को अपनी मजबूत जड़ों के साथ बांध कर रखती हूँ। बच्चे मेरे कदमों में खेलते हैं और खेत से काम करके लौटती औरतें मेरी ठंडी छाया खोजती हैं। All true enough. Good tree goddess, said the king. But all the same, I cannot spare you. My mind is made up. My will cannot be shaken. यह सब सत्य है वृक्ष देवी, राजा ने कहा, लेकिन तब भी मैं अपना वचन नहीं बदल सकता। मेरा मन बन चुका है और मेरी इच्छा को हिलाया नहीं जा सकता। The tree goddess spoke in tones of great sorrow. Then, mighty king, grant me one last request. Let me felled in three parts. First, my head, with its crown of waving greenery. Next, my middle, with its hundred strong arms and hands. At last, my base, which bears the heaviest and knottiest of my limbs upon it. वृक्ष देवी ने तब अत्यंत करुणा स्वर में बोला, ओ प्रतापी राजा, मुझे मेरी एक अंतिम इच्छा प्रदान करो। मुझे तीन हिस्सों में कटवाओ। पहले मेरे हरियाली युक्त लहरदार ताज वाले सिर को कटवाओ, उसके बाद बीच के हिस्से को जिसके सैकड़ों मजबूत बाह और हाथ है, और अंत में मेरे आधार को जो मेरे सबसे भारी और गठीले अंगों के भारों को संभालता है। This is a strange request, said the king. I have never before heard of someone who wished to suffer the death stroke thrice. Why not suffer it once and have done with it? यह तो एक विचित्र विनती है, राजा ने कहा। मैंने इससे पहले ऐसा कभी नहीं सुना कि कोई व्यक्ति मौत का आघात तीन बार सहना चाहता हो। क्यों नहीं पीड़ा को एक बार ही सहा जाए और काम खत्म कर दिया जाए? The reason is plain, said the tree goddess. Dozens of young deodar trees have sprung from me. Should you fall me with one mighty stroke, my way would certainly crush all my children to death. But if I suffer the stroke three times and fall in three pieces, some of the young ones may escape. Is my prayer granted? देखो महाराज, कारण बहुत ही साधारण है।
देवदार की दर्जनों वृक्ष मुझमें पैदा होती है। यदि तुम मुझे एक ही शक्तिशाली प्रहार में गिरा दोगे तो ये निश्चय है कि मेरा जो भार है मेरे सभी बच्चों को कुचलकर मार डालेगा। लेकिन यदि मैं तीन आघात झेलती हूँ और तीन हिस्सों में कटकर गिरती हूँ तो कुछ वृक्ष या कुछ पौधे अपना जान बचा सकते हैं। क्या मेरी प्रार्थना आपको स्वीकार है? Indeed it is, said the astonished king as the tree goddess faded from his vision. निसंदेह स्वीकार है, विस्मित होकर राजा ने कहा। तभी वृक्ष देवी अंतर ध्यान हो गई। The next morning the king called his children and his minister and his foresters to him and told them that he had changed his mind and that the column for the new palace should be built of the stone, not wood. अगली सुबह राजा ने अपने बच्चे, मंत्री और वन कर्मियों को अपने पास बुलाया और उनसे कहा कि उसने अपना मन अब बदल लिया है। अब महल के लिए स्तंभ पेड़ से नहीं, लकड़ी से नहीं, पत्थर से बनेगा। For, said he, within the deodar trees live a spirit nobler than my own. And he told them of his vision, and they all marveled. क्योंकि उसने कहा, देवदार में मेरी आत्मा से बेहतर आत्मा वास करती है। और उसने अपने स्वप्न के बारे में बताया और वे सभी आश्चर्यचकित हुए। And king built his palace upon a great column of stone, and around its base he created a beautiful park, and the children of the city and the surrounding villages flocked to the garden to sit on the grass and enjoy the many beautiful flowers and trees that he had been planted on all sides. और राजा ने अपना महल पत्थर के एक विशाल स्तंभ में बनाया और उसके आधार के चारों तरफ उसने सुंदर बगीचे का निर्माण करवाया। शहर और आसपास के गांव के बच्चे उस बगीचे में काफ़ी संख्या में आने लगे और घास पर बैठकर चारों तरफ लगे सुंदर फूलों और वृक्षों का भरपूर आनंद उठाने लगे। Taking the examples of the king, no one built their houses of wood anymore. The houses were made of stones, and the great deodars were able to spread freely throughout the forest. राजा का उदाहरण लेकर किसी ने भी अपना घर लकड़ियों से नहीं बनवाया। घर पत्थर के बनने लगे। विशाल देवदार के वृक्ष अब वनों में बेरोक टोक। बच्चों, तो इसी के साथ ये चैप्टर हो गया है समाप्त। आगे आपको दिया जा रहा है क्वेश्चन एंड आंसर, जिसे आपको अपने कॉपी में लिखना है। एक और ज़रूरी सूचना ध्यान से सुनिएगा, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर ले जिस तरह से मैं कर रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करें जिस तरह से मैं कर रहा हूँ, और बेल आइकन प्रेस करें जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। ऐसा करने से हमारे द्वारा भेजा गया सारा वीडियोज़ आपको तुरंत मिलते रहेगा। तो बहुत ही जल्द लौटूंगा एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए बने रहे S.D.A.V के साथ।